पिछले साल की शुरुआत में देश में कोरोना ने दस्तक दी। कोरोना भारत पहुंचता इससे पहले तमाम विपक्षी दलों ने सरकार से विदेश से आने वाले लोगों पर रोक लगाने के साथ ही स्वास्थ्य सुविधाओं को चुस्त दुरुस्त करने की मांग की थी ताकि देश कोरोना से सुरक्षित रह सके। लेकिन सरकार ने विपक्ष की कोई बात नहीं सुनी। जब देश में कोरोना के मामले बढ़ने लगे तो 24 मार्च 2020 को पीएम मोदी ने पूरे देश में Lockdown लगाने का ऐलान कर दिया। इसी दौरान दिल्ली के निजामुद्दीन मरकज में tablighi jamaat के जलसे को भारत में कोरोना से जोड़ दिया गया। जमात से जुड़े लोगों पर कार्रवाई हुई। इस कार्रवाई पर Delhi High Court ने सवाल खड़े किए हैं। देश में कोरोना फैलाने के लिए दोषी कौन, सरकार या आम जनता? देश की स्वास्थ्य व्यवस्था की लचर स्थिति के लिए किसकी है जिम्मेदारी? सरकार से जब भी ये सवाल किया गया तो जवाब में सरकार की ओर से विपक्ष पर ही इन सब का दोष मढ़ दिया गया। पीएम मोदी तो अपने अधिकांश उद्बोधन में ये दावा करते ही रहते हैं कि आजादी के बाद सत्तर सालों में देश में कोई विकास नहीं हुआ, जो हुआ वो पिछले सात सालों में हुआ। वैसे पीएम के कुछ समर्थक तो अब ये दावा करने लगे हैं कि असली आज़ादी तो देश को 2014 में तब मिली जब नरेंद्र मोदी देश के पीएम बने। अब मोदी के राज में देश की अर्थव्यवस्था से लेकर स्वास्थ्य व्यवस्था तक भले ही पटरी से उतर गई हो, लेकिन सरकार अपनी असफलता का दोष पिछली सरकार पर ही मढ़ देती है। देश में जगह जगह छापेमारी की जाने लगी, ये पता लगाने के लिए कि दिल्ली के निजामुद्दीन मरकज से कौन-कौन जुड़ा हुआ है, कौन वो लोग हैं जो देश में Lockdown लगाए जाने से पहले मरकज गए थे। देश में अचानक ही Lockdown लगाने का ऐलान हुआ था। ऐसे में विदेश से आए लोग भी देश में अलग-अलग जगह फंस गए थे, जिसमें tablighi jamaat से जुड़े लोग भी थे। इन्हें कई जगह शरण भी मिली थी, लेकिन बाद में पुलिस ने उन लोगों के खिलाफ भी मुकदमा दर्ज कर लिया जिन्होंने इन्हें शरण दी थी। विदेशियों पर तो कोर्ट ने एफआईआर रद्द करने का पहले ही आदेश दे दिया था, लेकिन उनको आश्रय देने वाले लोगों की मुश्किलें कम नहीं हुई थी। इसे लेकर Delhi High Court में एक याचिका लगाई गई, जिस पर सुनवाई करते हुए Delhi High Court में जस्टिस मुक्ता गुप्ता की बेंच ने कहा कि अचानक Lockdown लागू हो जाने पर व्यक्ति कहां जाएगा? यहां क्या अपराध हुआ है? क्या मध्य प्रदेश के निवासियों के दिल्ली के किसी मंदिर, मस्जिद या गुरुद्वारे में ठहरने पर कोई प्रतिबंध है? वे अपनी इच्छा अनुसार कहीं भी ठहर सकते हैं। क्या इस प्रकार का कोई नोटिस था कि जो भी रह रहा था उसे हर कोई बाहर निकाल देगा? Lockdown के दौरान आश्रय देने वाले भारतीय नागरिकों ने क्या अपराध किया है? सरकार की अधिसूचना में किसी विशेष स्थान में रह रहे लोगों पर कोई प्रतिबंध लागू नहीं किया गया था। कोर्ट ने Delhi Police की कार्रवाई पर सवाल खड़े करते हुए जवाब मांगा है। कोर्ट की टिप्पणी से साफ है कि पुलिस की कार्रवाई सही नहीं थी। db live ki report.